हेलो फ्रेंड्स, मैं अमित मालवीय एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, अगर आपका जो मोबाइल नंबर है आप उसको बैंक अकाउंट से लिंक करना चाहते हैं तो आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि किस तरह से आप जो है अपने मोबाइल नंबर को अपने बैंक अकाउंट से लिंक करेंगे। साथ ही साथ आपके अगर बैंक अकाउंट में पहले से कोई मोबाइल नंबर लिंक है तो आप उसको किस तरह से पता करेंगे कि कौन सा मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट में लिंक है। साथ ही साथ दोस्तों मैं आप लोगों को ये भी बताने वाला हूं कि आपका जो आधार एनपीसीआई सिस्टम है वो एक्टिवेट है या नहीं। दोस्तों काफ़ी सारा जो फंड होता है, जो गवर्नमेंट फंड होता है, डायरेक्टली आपके अकाउंट में सेटल किया जाता है। जैसा कि पीएम किसान सम्मान निधि योजना का जो फंड होता है आधार एनपीसीआई बेस्ड होता है, ठीक है ना। इसमें क्या होता है कि आजकल आपसे अकाउंट नंबर नहीं मांगा जाता है, आपके आधार से जो भी बैंक रजिस्टर्ड होता है या जिसका भी npci link होता है डायरेक्टली उस अकाउंट में आपका फंड ट्रांसफर कर दिया जाता है। अब ऐसे में दोस्तों आप लोगों के लिए ये जानना काफी ज्यादा जरूरी हो जाता है कि आपका जो पैसा है किस अकाउंट में जाएगा अगर आप जो है आधार एनपीसीआई के थ्रू पेमेंट लेते हैं कहीं से। तो, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को कंप्लीटली बताने वाला हूं, तीनों प्रोसेस बताने वाला हूं। लास्ट में मैं आपको यह भी बताने वाला हूं कि, कि अगर आपका जो मोबाइल नंबर है आपके बैंक अकाउंट से लिंक नहीं है तो आप जो है इसको किस तरह से लिंक करवा सकते हैं। कंप्लीटली प्रोसेस आपको इस वीडियो में देखने के लिए मिलेगा। तो वीडियो काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है आप सभी के लिए। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले तो हम जो है ये जानेंगे कि हमारे बैंक अकाउंट में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है, ठीक है ना। तो उसके लिए सबसे पहले आपको जो है किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। आप चाहे मोबाइल फ़ोन का यूज़ कर रहे हैं या लैपटॉप का, प्रोसेस दोनों के लिए सेम है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको जो है टाइप कर लेना है पी एफ एम एस, ठीक है ना। जैसे ही आप यहाँ पर पी एफ एम एस लिखकर सर्च करेंगे, ये यहाँ पर हिंदी में ऑटोमेटिक हो चुका है, इंग्लिश में आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आपको जो है यहाँ पर इस तरह का एक पहला ही लिंक मिल जाएगा, ठीक है ना। तो जैसे ही आप यहाँ पर इसको ओपन करोगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज आपको देखने के लिए मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। अभी दोस्तों आपको जो है यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे। तो, तो यहीं पर दोस्तों आपको जो है एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा नो योर पेमेंट, ठीक है ना। आप जैसे यहाँ पर देख सकते हैं। तो आपको क्या करना है, इस वाले ऑप्शन पे टिक मार्क कर देना है। जैसे ही आप इस वाले ऑप्शन को ओपन करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको जो है आपकी बैंक का नाम सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपना अकाउंट नंबर इंटर कर देना है, जो भी आपका अकाउंट नंबर है, ठीक है ना। यहाँ पर आपको उसी अकाउंट नंबर को दोबारा से इंटर कर देना है। उसके बाद आपको जो है इस वाले कैप्चा को इस वाले बॉक्स में फिल कर देना है एंड then send OTP वाले बटन पे क्लिक करेंगे करेंगे तो जैसे ही आप यहाँ सेंड ओटीपी वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज आपको शो हो जाएगा, ठीक है ना। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको जो आपका मोबाइल नंबर है जिस पर कि ओटीपी भेजा गया है वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर शो होगा, जिसमें कि आपको फर्स्ट का एक डिजिट दिखाई देगा और लास्ट के थ्री डिजिट दिखाई देंगे, ठीक है ना। तो इस तरह से आप जो है यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर पता कर सकते हैं कि आपका कौन सा मोबाइल जो है आपके बैंक अकाउंट से लिंक है।
तो इस तरह से दोस्तों आप जो है इजीली पता कर सकते हैं कि आपका जो bank account है, कौन से bank account में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है, ठीक है ना। अब दोस्तों अगर आपके bank account में आपका मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो उसके लिए आपको जो है इस वीडियो को एंड तक देखना होगा, उसका प्रोसेस भी मैं आपको बताने वाला हूं। अब दोस्तों ये तो हमने मोबाइल नंबर को यहाँ पर चेक कर लिया कि हमारे bank account में कौन सा वाला मोबाइल नंबर लिंक है। अब दोस्तों हम यहाँ पर आ अब दोस्तों हमको ये पता करना है कि हमारा जो अकाउंट नंबर है उसमें आधार npci link है या नहीं। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए आपको जो है गूगल के सर्च बॉक्स में आ जाना है। यहाँ पर आपको जो है टाइप कर लेना है डीबीटी, ठीक है ना। जैसे ही आप यहाँ पर टाइप करेंगे डीबीटी तो आपके सामने डीबीटी पोर्टल का ऑप्शन आ जाएगा, आप उसको क्लिक करेंगे। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं D B T Bharat dot G O V dot in, ठीक है ना। आपको इस वाले पोर्टल को यहाँ पर ओपन कर लेना है। तो जैसे ही आप इसको यहाँ पर ओपन करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज आपको देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ से हम जो है पता कर सकते हैं कि हमारा जो bank account है आधार एनपीसीआई से लिंक है या नहीं, ठीक है ना। तो उसके लिए सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज आपको शो होगा, आपको सिंपली ओके वाले बटन पे प्रेस कर देना है। जैसे ही आप ओके वाले बटन पे प्रेस कर देते हैं तो यहाँ पर अगर आपको पॉपअप के लिए कहा जाता है तो आप पॉपअप ऑलवेज करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका आधार एनपीसीआई का पेज आ चुका है, ठीक है ना। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, आपका जो भी आधार नंबर है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराना है, ठीक है ना। इस वाले कैप्चा को आप यहाँ पर टाइप करेंगे, उसके बाद आप सेंड ओटीपी वाले बटन पे क्लिक करेंगे, ठीक है ना। आप यहाँ पर चाहें तो आधार नंबर से भी कर सकते हैं, आप वर्चुअल आईडी से भी कर सकते हैं। तो हम सिंपली आधार नंबर से करेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर आपको एक ओटीपी भेजा जाएगा। जैसे कि आप देख रहे हैं ओटीपी हमारे पास आ चुका है। ओटीपी को कॉपी करने के बाद आपको नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पर आपको जो है ओटीपी फिल करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो तो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है एक मैसेज शो हो जाएगा, congratulation your Aadhaar bank mapping has been done, ठीक है ना। आपका जो है आधार से बैंक मैपिंग जो है डन है, कौन सा अकाउंट यहाँ पर डन है, बैंक स्टेटस क्या है, एक्टिव है, इनएक्टिव है, वो भी आपको यहाँ पर बता दिया जाएगा। तो यहाँ पर आपको जो है सारी की सारी इन्फॉर्मेशन जैसे कि आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर शो हो जाती है। जैसे कि आपका आधार से मोबाइल नंबर कौन सा रजिस्टर्ड है, आप हमने जो है पहले से ही चेक कर लिया। अब जो है हमारे आधार से जो npci link है या नहीं वो हमने यहाँ पर चेक कर लिया, ठीक है ना। बैंक सीडिंग डेट भी आपको यहाँ पर पता चल जाएगी कि आपका जो है लिंक किस डेट में हुआ था, ठीक है ना। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरह से आप इजीली पता कर सकते हैं कि आपका जो bank account है उसमें कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है, npci status आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। अब दोस्तों आती है तीसरी बात कि आप जो है अपना मोबाइल किस तरह से अपने bank account के साथ में लिंक करा सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए काफ़ी सारे बैंकों में ऑनलाइन प्रोसेस है, इस पर मैं एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, वीडियो आपको यहां पर चलता हुआ दिख जाएगा, उस वीडियो को देख के आप जो है इस प्रोसेस को कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों काफ़ी सारे बैंक ऐसे भी हैं जहां पर कि आपको ऑनलाइन प्रोसेस देखने के लिए नहीं मिलती है, तो उन बैंकों में आपको जो है अपना आधार कार्ड ले जाना है और उस पर आपको अपना मोबाइल नंबर लिख कर ले जाना है, अकाउंट नंबर लिख कर ले जाना है और इसको आपको जो है फिजिकली अपने बैंक में सबमिट करना रहेगा। तो 24 घंटे के अंदर अंदर आपका जो बैंक अकाउंट है आपके मोबाइल नंबर से लिंक कर दिया जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल एंड इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर दीजिए। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई नॉलेजेबल इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।